पंडित ले आया मलिश्का के लक्ष्मी को हॉस्पिटल में जान से मारने की असली सच्चाई नीलम के सामने। और पंडित ने कह दिया नीलम को कि आपके बेटे यानी ऋषि और लक्ष्मी दोनों को है मलिश्का से अपनी जान का खतरा, जिसे सुनकर नीलम को लगेगा बड़ा झटका और होगा नीलम को अपने किए का एहसास। जी हाँ दोस्तों, भाग्य लक्ष्मी के आने वाले धमाकेदार एपिसोड में जब नीलम घर पर करिश्मा बुआ और दादी के साथ ऋषि की सलामती की प्रार्थना करी होगी, तभी लक्ष्मी के पंडित जी यानी बद्रीनाथ पंडित जी अचानक से ऋषि के घर आ जाएँगे, जहाँ पर जैसे ही नीलम की नज़र पंडित जी पर जाएगी, तभी नीलम को काफ़ी बड़ा शौक लगेगा और नीलम पंडित जी के पास जाकर नमस्ते करती हुई कहेगी कि नमस्ते पंडित जी, बताइए अभी आप इतने परेशान क्यों हैं? कुछ हुआ है क्या? तभी यह सुनकर पंडित जी कहेंगे, नहीं, होने वाला है आपकी बहू लक्ष्मी और आपके बेटे के साथ। यह सुनकर नीलम को काफ़ी बड़ा शौक लगेगा और नीलम कहेगी, क्या? आपका मतलब क्या है? क्या होने वाला है? तभी पंडित जी कहेंगे, जान का खतरा। दोनों पर ऋषि लक्ष्मी पर अपनी अपनी जान का खतरा है, जिसमें ऋषि और लक्ष्मी दोनों की ग्रह की दशाएँ पूरी उल्टी हो गई है, जहाँ पर लक्ष्मी की जान पर ज़्यादा खतरा है। लक्ष्मी अभी बहुत गहरे संकट में है और कोई लड़की उसकी जान के पीछे हाथ धोकर पड़ी है। अगर ऋषि चाहे तो कुछ क्षण में लक्ष्मी को बचा सकता है तो बचा ले, वरना अभी लक्ष्मी को मौत से भगवान भी नहीं बचा सकता। यह सुनकर नीलम के पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी और जब नीलम कहेगी कि पंडित जी, आप ये देखकर बता सकते हैं कि लक्ष्मी की जान पर खतरा किस लड़की की वजह से आया है और वो कौन सी लड़की है जो लक्ष्मी को मारना चाहती है, तभी यह सुनकर पंडित जी कहेंगे हाँ लक्ष्मी को सिंह राशि से खतरा है और सिंह राशि में आने वाले शब्द माँ है, इसलिए लक्ष्मी को माँ नाम की लड़की से खतरा है। जिसे सुनकर नीलम को मलिश्का का ख्याल आएगा, जहाँ पर नीलम पंडित जी के सामने नाम लेती हुई कहेगी कि मलिश्का, लक्ष्मी को मलिश्का से खतरा है। तभी पंडित जी कहेंगे हाँ मलिश्का से सिर्फ़ लक्ष्मी को नहीं बल्कि ऋषि को भी खतरा है, आपके बेटे की जान को खतरा है। और पिछले कुछ दिनों के ग्रहों को देखे तो आपके बेटे ऋषि और आपकी बहू लक्ष्मी को जान से मारने की कोशिश करने वाली यह माँ नाम की ही लड़की थी, यानी वो मलिश्का ही थी जिसकी वजह से आपका बेटा ऋषि और लक्ष्मी को दोनों को हॉस्पिटल आया और दोनों की जान पर खतरा आया। यह सुनकर नीलम को पंडित की बातों पर भरोसा नहीं होगा, इसलिए जब नीलम मलिश्का को अचानक से फ़ोन करेगी और मलिश्का हॉस्पिटल में लक्ष्मी का खून करने की वजह से नीलम का फ़ोन नहीं उठाएगी, तभी नीलम अर्जेंट में मलिश्का से मिलने के लिए और असली सच्चाई का पता लगाने के लिए हॉस्पिटल जाएगी, जहां पर हॉस्पिटल में डॉक्टर नीलम को कहेगी कि अब लक्ष्मी नहीं रही, मलिश्का ने लक्ष्मी को जान से मार दिया। तभी यह सुनकर नीलम के पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी, जहां पर जब नीलम खूनी मलिश्का के पास जाएगी और मलिश्का को लक्ष्मी के खून से रंगते हुए लथपथ देखेगी, तभी नीलम के होश उड़ जाएँगे और नीलम गुस्से से मलिश्का को खड़ी करके कहेगी कि मलिश्का, तुमने ये क्या कर दिया, लक्ष्मी का तुमने खून कर दिया। तभी यह सुनकर मलिश्का कहेगी हाँ। तभी नीलम कहेगी कि सच सच बताओ, अभी जो ऋषि लक्ष्मी का एक्सीडेंट हुआ था क्या वो तुमने किया था? तभी यह सुनकर मलिश्का कहेगी हाँ, वो भी मैंने ही किया था, क्योंकि ऋषि मेरा हो ही नहीं रहा था, इसलिए मैंने दोनों को ही मारने का फैसला कर लिया था। लेकिन देखो मॉम, अब सिर्फ़ मैंने लक्ष्मी को मारा है। ये सब मलिश्का के मुंह से सुनकर नीलम को अपने किए का एहसास होगा, और लक्ष्मी के जाने का नीलम को दुख होगा। और लेकिन लक्ष्मी अगर चली जाएगी तो आगे आप यह भाग्य लक्ष्मी को लक्ष्मी के बिना देखेंगे क्या नहीं? और मलिश्का की असली सच्चाई नीलम के सामने आनी चाहिए क्या नहीं? और पंडित जी मलिश्का की असली सच्चाई लाकर सही करेंगे क्या नहीं? ये सब हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।